एक बात आप बार बार देखते होंगे कि SUPREME COURT निरंतर अपने नियमों को दोहराता रहता है। अनेक फैसलों के अंदर वही वही बातें दोहराई जाती हैं। SUPREME COURT निरंतर बताता है, ऐसा करो, ऐसा ना करो, यह कानूनी रूप से सही है, यह कानूनी रूप से गलत है। लेकिन लोग बाग फिर भी जानबूझकर गलती करते हैं, गलत सलाहों पर चलते हैं और इन्हीं गलत सलाहों पर चलकर वे सजा पा जाते हैं। आज फिर SUPREME COURT ने बताया कि 138 NI Act वाले मामलों में क्या गलतियाँ आप जानबूझकर करते हैं और क्या गलतियाँ करके आप उन केसेस को हार जाते हैं और अपनी सजा करवा बैठते हैं। तो आज आप देखिए कि किस तरह से सजा से बचने के लिए आपको कौन कौन सी गलतियाँ अपने 138 NI Act के केसेस में नहीं करनी चाहिए। आज के केस में शिकायतकर्ता एक चिटफंड कंपनी थी और आरोपी उसका एक मेंबर था। आरोप के अनुसार आरोपी ने चिटफंड कंपनी से 21 लाख नौ हजार रुपए से अधिक की धनराशि ले ली थी। पैसा वापसी के लिए उसने 3 फरवरी 2003 को 19 लाख रुपए का चेक शिकायतकर्ता कंपनी को दिया। 4 फरवरी को वह चेक जो 3 फरवरी को लिया गया था, 4 फरवरी को वह चेक कंपनी ने बैंक में लगा दिया। तो बैंक ने अपने रिटर्न मीमो पे लिखा अकाउंट क्लोज्ड और ऐसा लिखकर चेक को डिसऑनर कर दिया। कंपनी कानूनी रीति के अनुसार 138 NI Act का केस फाइल करने के लिए Court गई, वहाँ जाकर केस फाइल किया और 16 अगस्त 2010 को ट्रायल Court ने कंपनी के एविडेंस को देखकर आरोपी को दोषी पाया और उसको दंड दे दिया। आरोपी ने अपील फाइल कर दी तथा साथ में एक Section 391 CrPC की एप्लीकेशन भी लगा दी। हमारे सभी विद्वान व्यूअर्स जानते हैं कि जब ट्रायल Court में कोई एविडेंस लगने से रह जाए तो बाकी बचे हुए एप्लीकेशन को अपेलेट Court के सामने लगाने के लिए इस एप्लीकेशन 391 CrPC को लगाया जाता है और यदि अपेलेट Court में उस एप्लीकेशन को मंजूर कर लिया जाए तो बचा हुआ एविडेंस वहाँ अपेलेट Court में लगाया जा सकता है। यहाँ इस वर्तमान केस में आरोपी ने अपेलेट Court के द्वारा अनुमति दिए जाने पर खुद को एक डिफेंस विटनेस के रूप में प्रस्तुत किया Court के सामने और उसके अंदर 13 अलग-अलग कागजों के एग्जिबिट्स लगाए, उनको प्रदर्शित किया कि उसने शिकायतकर्ता कंपनी के पैसे वापस कर दिए थे और फिलहाल कुछ भी बकाया नहीं है। इस एविडेंस को देखकर अपेलेट Court ने आरोपी को बरी कर दिया। शिकायतकर्ता ने हाई Court के सामने इस बरी किए जाने को चुनौती दी तो हाई Court ने भी अपेलेट Court के निर्णय को ही बरकरार रखा। आखिरकार शिकायतकर्ता SUPREME COURT के सामने अपनी अपील को लेकर पहुँचा।
आज के केस का नाम है Shri SUJIES benefit funds limited versus M Jagannathan. Criminal appeal number तैतीस सौ उनहत्तर ऑफ 2024 है, जिसे एसएलपी क्रिमिनल नंबर 4022 ऑफ 2022 में फाइल किया गया था। इसे अभी जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच ने 13 अगस्त 2024 को डिसाइड किया है।
हमारा मेंबर बनने के लिए आपको नीचे दिए गए लिंक पर जाकर मेंबरशिप फीस देनी होती है। आपकी मेंबरशिप आजीवन होती है। फीस देने के बाद जब आप फीस का स्क्रीनशॉट हमें भेज देते हो तो हम आपसे नाम पता वगैरह और केस के दस्तावेज वगैरह की जानकारी लेते हैं। उसके बाद हमारे टीम एडवोकेट्स आपको एक फ्री यानी मुफ्त प्राइमरी कंसल्टेशन देते हैं, आपके केस की कानूनी स्थिति आपको समझाते हैं और हमारे व आपके सहयोग का कारवां आगे चल निकलता है।
हमने आपको अनेक बार बताया है कि यदि आप 138 नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट का केस हारते हो तो पक्का आपने तीन या तीन में से कोई एक या कोई दो गलतियां की हुई हैं। या तो आपने शिकायतकर्ता के लीगल नोटिस का जवाब गलत दिया था, या मजिस्ट्रेट द्वारा नोटिस ऑफ चार्ज दिए जाने पर अपना वहां गलत कथन प्रस्तुत किया था। यही दोनों गलतियां आपको हराती हैं। यदि ये दोनों गलतियां आपने नहीं की हैं तो फिर आपने शिकायतकर्ता का क्रॉस गलत किया था। 138 नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में यही तीन गलतियां हैं जो आपको करनी नहीं चाहिए, और यदि आप इन तीनों को या तीनों में से किसी एक को करते हो तो फिर आपके जीतने का कोई अवसर बाकी नहीं रहता है, आप केस को हार जाते हैं। आज के केस में भी SUPREME COURT ने फाइल खोलते ही सबसे पहले यह देखा कि आरोपी ने मजिस्ट्रेट के सामने सेक्शन दो सौ इक्यावन CrPC के जवाब में क्या कथन किया है। हमारे विद्वान व्यूअर्स को पता होगा, जब मजिस्ट्रेट के सामने आरोपी पहली बार पेश होता है तो मजिस्ट्रेट पूछते हैं कि अपनी गलती मानते हो या नहीं मानते हो। आजकल चेक वाले केसेस में कई सवाल और भी ज्यादा पूछे जाने लगे हैं। क्या आपके साइन है, क्या ये चेक आप ही का है, क्या किसी ऋण या दूसरी अदायगी को चुकाने के लिए चेक दिया गया था, वगैरह वगैरह। लेकिन यह वस्तुतः वही सेक्शन दो सौ इक्यावन CrPC वाला नोटिस होता है जो मजिस्ट्रेट समन्स ट्रायल केसेस में आरोपी की स्वीकृति पूछते समय रिकॉर्ड करते हैं। SUPREME COURT ने देखा कि आरोपी ने ना पैसा लेने से मना किया हुआ है ना चेक अपना होने से मना किया हुआ है और ना चेक पर अपना हस्ताक्षर होने से मना किया हुआ है। आप विद्वान व्यूअर्स देखेंगे कि इस महाबली आरोपी के वकील साहब कितने बड़े तलवारबाज और साहसी रहे होंगे, जिन्होंने आरोपी के सब हथियार, कवच, कुंडल, जिरह बख्तर सब अपने चैम्बर में रखवाकर तब इस आरोपी को शिकायतकर्ता के बाण झेलने के लिए कोर्ट की रणभूमि में भेजा होगा। ये आरोपी वहाँ जाकर मरता नहीं तो क्या करता? SUPREME COURT को लगा कि ये आरोपी चालबाजी कर रहा है और उन्होंने इसकी चालबाजी को पकड़ भी लिया। उन्होंने कहा कि खासतौर से ऐसा माहौल जब आरोपी ने ना चेक दिए जाने से मना किया है, ना ही चेक पर अपने दस्तखत होने से मना किया है, तो जिस क्षण में उसने सारा पैसा चुकता किया होगा उसी समय शिकायतकर्ता कंपनी से उसी क्षण में या तो अपने सारे चेक्स उसने वापस ले लिए होंगे या फिर बैंक को ऐसी इंस्ट्रक्शंस दे दी होंगी कि मैंने इनका पैसा चुका दिया है, आप यदि इनके चेक प्रस्तुत किए जाएँ तो उसको डिसऑनर कर दीजिएगा या ऑनर नहीं कीजिएगा, क्योंकि अब कोई देय ऋण या बाकी दूसरी अदायगी नहीं बाकी बची है। कर्जा वापस करने के बाद फिर चेक द्वारा दोबारा से पेमेंट करने की क्या तुक थी, क्योंकि इस आरोपी ने अपने अकाउंट को क्लोज करवा दिया था, चेक ना पे किए जाएँ ऐसी कोई इंस्ट्रक्शन बैंक को नहीं दी थी। तो SUPREME COURT ने यही कहा कि इस आरोपी की कथनी में और इसकी करनी में तालमेल नहीं है। यदि इसने चेक के पैसे वापस कर दिए थे तो इसे अकाउंट क्लोज करवाने के बजाय बैंक को कहना चाहिए था कि मैंने पैसे वापस कर दिए हैं, अब इस चेक का पेमेंट ना कीजिएगा। स्टॉप पेमेंट करवाना था, इसने अकाउंट क्लोज करवा दिया। कोर्ट ने कहा कि लेकिन आरोपी का कुल आचरण गलत था। सही प्रकार बैंक को इंस्ट्रक्शन देने की बजाय चेक देने के अगले दिन ही आरोपी ने अपना बैंक अकाउंट बंद करवा दिया था। बैंक अकाउंट को बंद करवाने से उसका आचरण संदेहास्पद दिखाई पड़ता है और धोखाधड़ी की मंशा भी दिखाई पड़ती है। दूसरी ओर आरोपी भी कोई अनाड़ी व्यक्ति नहीं था, वह चिटफंड कंपनी का मेंबर था। चिटफंड कंपनी में चिट डालते हुए उसको लंबा समय गुजर चुका था तथा वह कानूनी प्रक्रिया से अपने हित अहित से पूरी तरह परिचित था। ऐसे में उसे कानून की अज्ञानता का लाभ नहीं दिया जा सकता है। यह कहते हुए SUPREME COURT ने अपीलेट कोर्ट तथा हाई कोर्ट दोनों के निर्णय को निरस्त कर दिया। ट्रायल कोर्ट के निर्णय को बहाल करते हुए आरोपी को दोषी माना और उस पर अट्ठाईस लाख पचास हजार रुपए का फाइन लगाया।
आरोपी इस समय तक छियासी वर्ष का बूढ़ा हो चुका था, अतः उसका शारीरिक कारावास एक साल के लिए स्थगित कर दिया गया। यदि आरोपी इस एक साल में यह धन चुकाने में असमर्थ रहता है तो उसे अपने कारावास को भोगना होगा और कारावास की शुरुआत उस समय से हो जाएगी। इस प्रकार आप यहाँ देखें कि सबसे जरूरी काम है कि जिस समय मजिस्ट्रेट आपसे चार्ज नोटिस का जवाब मांगते हैं, आपका कथन करवाते हैं, तो आपको वहां क्या कथन करवाना है। हो सकता है कि यह कथन केवल मजिस्ट्रेट की Court में ही नहीं बल्कि आगे चलकर SUPREME COURT तक में यह रेलिवेंट हो जाए। SUPREME COURT को पढ़ना पड़े कि आपको जिस समय मजिस्ट्रेट ने चार्ज नोटिस दिया था तो वहां आपने क्या कथन किया था, उसके बाद आपका आचरण कैसा रहा था।
जिन एडवोकेट्स को अपने केसेस में मुश्किलें आ रही हों, क्रॉस ना बन पा रहा हो, पता नहीं हो कि क्या एप्लीकेशन लगाई जाए, किस स्टेज पर क्या क्या किया जाए ताकि विजयश्री आपको ही चुने, तो हमसे परामर्श कर सकते हैं। इस चैनल की हर एक वीडियो में सब कानूनी मुश्किलों से बचने के रास्ते सुझाए गए हैं, एडवोकेसी के बेहतरीन गुर बताए गए हैं, वकालत के दांव पेच सिखाए गए हैं। यह जानकारी हमारी वेबसाइट Indian Legal System dot O R G पर आपकी सरल भाषा में दी गई है। आप उसे पढ़ें और जानकारी प्राप्त करें। हमसे जानने, मिलने, पूछने के लिए व्हाट्सएप मैसेज करें ताकि वहां से आगे की राह खुल सके। हम आपसे अगली वीडियोस में भी ऐसे ही मिलते रहेंगे। तब तक प्रणाम।